वालादिया सारिया समस्या ली वर्दान है है तेल चाहे समय तो पहला वाल सफेद हो गया होना जाँ फिर बहुत जादा चारदे होना गंजे पांदी समस्या दो मुहे वालादी समस्या वालादी लंबाई बहुत शोटी रह जाना जाँ फिर डेंडरफ इनना सारिया समस्या त सब तो पुखता अलाज है सब सुरिय काल दोस्तों मैं परगड़ सिंग पुलर एक वरी फिर तो स्वागत कर दें थो अपने यूट्यूब चैनल ते फेस्बुक पेज दे आज जेस वीडियो दे वेच में तो अडेनाल एक बहुत शांदार नुक्ता सांजा करना जेड़ा व वाला दिया समस्या नुँ हाल करने ले तुसी तरह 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 ते शेंपू कंडीशनर ते हर तरह तरह ता हेर अलजमा के ठाक चुके हो पर किसे ने वी तो अनुट वाड़ी इच्छा मताबक रिजल्ट नहीं देता पर ए अलाज दी सिफत आईरवेद वेच वाला दिय आते सिर्दिया कमजोरिया नुँ दूर करन वास्ते सब तो जादा कीती गई है की ने वाला दिया कामन समस्या ते ए अलाज की है आओ अपाइस बरे गल कर नहीं होना सी गल कर देया वाला दिया समस्या माते होना दे लाज बारे एत्प मैं तो अनुआर वेद दे अकौर्ड आंस्ट्रीपेशन रही दिया ते पेड़ विच बहुत जादा गैस बन दिया ते जोडा दे विच बहुत जादा दर्द रिए और लोक वात प्रकृति दे मुड़ने ने इनलानु जो कौमन वालां समस्यां वां दिया उदे विच सब तो प्यान कुं दिया नहां दे समय ज वालां दी लंबाई बहुत काट जाना ते डेंड्रफ ते बहुत जादा डेंड्रफ जावाल चरंदी वजा करके गंजे पनदी समस्य आ जाना सो इनना लोकाने आफ दियां प्रॉब्लम्स दा अलाज कितना करना है एदेली जो आयरवेद विच सब तो वदिया चीज है ओ है जी बदाम रोगन ए तेल दा अपयोग असी दो त्रीके नाल वात दे पेशेंटां दे विच करना है जिनना लोकान वात प्रॉब्लम्स ने उनना ने बदाम रोगन दे नाल हफ्ते वेच तेन वार रात नूं सौन लगयां सिर्दी बड़ी चंगी त्रीके नाल मालिश करनी है रात नूं मालिश करन दे नाल एक ता तो अनूं नीद बहुत वधी आऊगी दूसरा बहुत खराब हो चके बलड सर्कुलेशन नूं बदामा दा तेल बड़ी वधी त्रीके नाल इंप्रूव करदा है ते नाली हर रोज दास बूंदा बदाम रोगन दियां गुन गुन पूरी लग दिया ते जीदी वजा नाल वालानू जो कम जोरी आउं दिया उपके तौरते हाल लो जान दिया वैसे वी बदाम रोगन ते बदामा दा बहुत जादा वड़े पदर ते उपयोग कीता जान दा वाला दिया दिकता नूं ठीक करन देली ते नेक्स्ट असी गाल प्रकिर्ती वाले लोगा नूं गर्मी बहुत जादे लग दिया हर समें प्षापदा रंग पीला रहीं दा नमकीन खान दी इच्छा रहीं दिया है किसे ना किसे तरह दा चमडी दा रोग जा फिर हर समें जा देन दे विच जादा तर्ट जाब बहुत जादा बनदा है ए लोग पित प्रकिर्दी दे पेशेंट हूंदे ने इन नानी झो कौमन समस्या मां ऊंदियाने वाला विच्छ सब तो पहली जडी समस्याँ वब तो नग नजला rides semaine करके वालाधा समों पहला स फाहेओ हो जना दूसरा प्रकुर्ती पित डी हावी उन करके स्थीर से विच उता ताधा शेंगे ज़त जना जी दी वजा करके आईकम जोरी नाल समय तो पहला सफेध ऊजन्य इसमैसी आधी के वालादे विच गण्जे पान धी समस्याऊं धी एक समस्याण यह वाला धी जिन्हों सकी स्कैलप सुराइस जाना होन सीड़ करकाते हैं लोकाने बदाम रोगन ता किद्धा इस्तमाल करना है सेम हफते विच तेन वार रात नू सौन लगया मालिशता जरूर करनी है पर जिनना लोकान दी स्कैल बहुत आईली है हेर बहुत आईली ने उनना ने अगले दिन थोड़े जे शेंपू देनाल आफ दे वाला दे इनम ही ने सेवन करनी है ते जिनना लोकान नो नाकदे विच्च नजला आजया हर समी नाकदे विच्च रेशाजा पाणी होडा स हो दा रेईलं के विच लात नू ॹमीन बहुत जल्दी ठीक कीता जा सकता है सो बाकि रही काफ़ प्रकिर्ती दे लोका दी गयाल उन्हालों कद वेच वालां दिया समस्यावा बहुत काटाउं दिया ने सो दोस्तों मेरी एक हमेशा तो कोशिश रही है कि मैं तो अदिया समस्याव भड़े सदार्ण सउखे दे सस्ते करें ताकि उन्हा लोकानों आफ दियां वाला दियां समस्यामादा पकाल आज मिल सकें तानवाद